नमस्कार आप यहार इंसोर्स देख रहे हैं मैं हूँ परम्बेड सिंग देखिए इस वक्त दर्भंगा जीले से एक बहुत ही दुखत समचार साम्या रहे हैं द्रसल एक ट्रेनी महिला दोरोगा ने आत्म हत्या कर लिए घटना जीले के इनुर्शिटी थाने की है ट्रेनी ए डिरेक्ट सिर में मारी गई और अभी जो रीवर्वर है वो लक्षमी के हाथ में ही परा हुआ है और इस घटना के बाद पूरे इलाके में संसनी का महौल है और जितने भी बड़े अधिकारी है एसपी सीटी एसपी सब कोई घटना इस तर पर पहुंच कर इस मामले का भ्ड़ाइए और घटना का कारण क्या है इसको मालूम करने के लिए पुलीस हर मामले की जाज कर रही है इसके साथ ही जो महिला परस्ट्चुक्ट जिस घर में रहती थी उस घर को पूरे बारीकी के साथ तलासा जा रहा है कि कोई सुसाइट नोट मिल सके जिसके कारण आत् कि दरोगा का पजम्ट मिला था अभी दरोगा का वो ट्रेणिंग कर रही थी दलभंगा के इनुवस्टी थाने में उनकी तेनाती थी जहां पर वो दरोगा की ट्रेणिंग ले रही थी लेकिन ऐसा क्या हुआ कि लक्षमी को खुद को खर्म करना पड़ा इस मामले की बहुत ही बड़े इस्तर पर जाज की जरूरत है और लोग भी यही जानना चाहते हैं कि आखी 25 वर्षिये लक्षमी को किस बात से दिखता था जिस होज़ा से उसे अपने जिंद्ग साथ सुपोल से दर्भंदा आ गये हैं वहीं जो सौ है सौ को करने के लिए दर्भंदा संदर अस्पतार में भेज दिया गया है और पूरे मामले की जाज की जा रहे हैं इसके साथ ही जो सीटी एसपी हैं और सुक परसाद वह घटना इस्तर पर पहुंचे हैं और खुद इस मामले की जाज कर रहे हैं और परसाद मेडिया से बात करते हुए जनकारी कि हम सिर्फ आतमहत्या है के बिंदू पर ही इस मामले की जाज किया जागा बल्खी इसके साथ ही असुक परसाथ ने ये भी बताया कि आत्महत्या के बाद जो रिवल्वर है वो लक्षमी के दाहिने हाथ में पाया गया है ऐसे में सभी मामले की जाच की जा रही है अब क्या सोचते हैं इस घटना को लेकर कॉमेंट करके जरूर बताएगा अगर वीडियो आप फिस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक कर लीजिएगा धन्यवाद